सुनते हैं कि मिल जाती है हर चीज दुआ से एक रोज तुम्हें मांग के देखेंगे खुदा से दुआ भी कबूल होती है और सपने भी पूरे होते हैं जाने कितने लोग हैं जो ये सपना देखते हैं कि एक दिन जिन्दगी हसीन होगी जाने कितने लोग हैं जो ये सपना देखते हैं कि एक दिन जिन्दगी में हर खुशी होगी एक दिन जिन्दगी में हर वो चीज होगी जो हमने चाही है और जरूरी भी है सपने देखना चाहे वो कुछ बनने का सपना हो कुछ पाने का सपना हो या कुछ करने का सपना हर आँख में एक सपना पलना ही चाहिए लेकिन अक्सर सपने सच नहीं होते अक्सर लोग वो नहीं बन पाते जो वो बनना चाहते थे अक्सर लोगों को वो नहीं मिलता जो वो जिन्दगी से चाहते थे कभी सोचा है क्यों क्योंकि सफल होने के लिए लोगों का कारण लोगों की वज़ा बहुत छोटी होती है लोग सफल होना चाहते हैं क्योंकि उन्हें पैसा चाहिए लोग काम्याब होना चाहते हैं क्योंकि उन्हें एक बड़ी कार खरीदी है बहुत छोटे हैं ये कारण बहुत छोटी हैं ये वजहें काम्याब होने के लिए कारण बड़ा चाहिए सफल होने के लिए वजह बड़ी चाहिए सपने पूरे करने का रास्ता अपनी मनजिल अपने मुकाम तक पहुशने का रास्ता बहुत लंबा है इस रास्ते पे चलते हुए आप गिरेंगे इस रास्ते पे चलते हुए आप ठकेंगे इस रास्ते पे चलते हुए मुश्किलें भी आएंगी इस रास्ते पे चलते हुए होसला भी तूटेगा, हिम्मत भी जवाब देगी लेकिन अगर काम्याब होना है, तो इस रास्ते पे बिना रुके, बिना ठके चलना होगा गिरे तो गिर के उठना होगा, मुश्किलों का सामना करना होगा आउसला और हिम्मत बनाये रखनी होगी लेकिन लोग यही नहीं कर पाते लोग बहुत जल्दी थक जाते हैं हार जाते हैं और छोड़ देते हैं कोशिश करना पता है क्यूं? क्योंकि उनका सपना तो बड़ा होता है लेकिन उनके सपने का कारण बहुत छोटा होता है उनके सपने की वज़ा बहुत छोटी होती है अगर आपका कारण बड़ा है तो आप एक नहीं सौ बार गिर के उठ सकते हैं अगर आपकी वज़ा बड़ी है तो आप एक नहीं हजार मुश्किलों का सामना कर सकते हैं क्योंकि एक बड़ा कारण आपके होसले को पहाड जैसा बुलंद बना देता है एक बड़ी वज़ा आपकी हिम्मत को चटान जैसी मचबूत बना देती है मुझे पता है बात थोड़ी मुश्किल है और जब मुश्किल हो तो अकसर कहानियों का सहारा लेना पड़ता है ताकि बात को आसानी से समझा और समझाया जा सके तो सुनिये बात थोड़ी पुरानी है साल था 1990 और तारीख थी 11 फरवरी जापान के टोक्यो शहर में मुकाबला था बॉक्सिंग का जहां दो बॉक्सर आपस में भिड़ने वाले थे एक तरफ थे बॉक्सिंग के धुरंदर माइक टाइसन जिनके नाम से ही बॉक्सर थरथर कापते थे और जिनके बारे में माना जाता था कि उन्हें हराना नामुम्किन है टाइसन अपने पिछले 37 मुकाबलों में से एक भी नहीं हारे थे और 33 बार अपने अपोनेंट को नौक आउट यानी चारों खाने चित कर चुके थे वहीं दूसरी तरफ थे डगलस बस्टर जिनसे लोगों को बहुत उमीद नहीं थी लोग वहां माईक टाइसन को जीतते हुए देखने आये थे लेकिन उस दिन तो जैसे डगलस ने कसम खाई थी कि वो हारेंगे नहीं वो बहुत हिम्मत और हौसले से लड़ रहे थे कि आठवे राउंड में अचानक उन्हें टाइसन का एक पंच पड़ा और वो जमीन पे गिर गए किसी को उमीद नहीं थी कि वो वापस खड़े हो सकेंगे लेकिन वो खड़े हुए और दस्वे राउंड में उन्होंने इतिहास रच दिया डगलस बस्टर के पंच ने माइक टाइसन को बॉकसिंग के भगवान माइक टाइसन को नौक आउट कर दिया जानना चाहेंगे आप डगलस बस्टर ने ये कैसे किया डगलस ऐसा इसलिए कर पाए क्योंकि उस दिन उनके पास एक बड़ा कारण एक बड़ी वज़ थी कि मेरा बेटा माइक टाइसन को जरूर हराएगा लेकिन इस मुकाबले से ठीक एक महीने पहले उनकी माँ चल बसी डगलस चाहते तो उस दिन खुट तूट सकते थे लेकिन उन्होंने खुद से वादा कर लिया कि वो अपनी माँ के लिए लड़ेंगे उन्होंने खुद से वादा कर लिया कि वो अपनी माँ का सपना पूरा करेंगे उन्होंने अपनी माँ के लिए अपनी पूरी ताकत जोंग दी उन्होंने अपनी माँ के लिए अपनी पूरी हिम्मत जोंग दी उस दिन उनका कारण उन्हें लगने वाली हर चोट से बड़ा था उस दिन उनकी वज़ा उन्हें पढ़ने वाले हर पंच से बड़ी थी और यही है वो तरकीब, यही है वो तरीका काम्याव होने के लिए आपको भी एक वज़ा चाहिए, एक कारण चाहिए हर इनसान के पास है वो कारण जरूरत है उसे पहचानने की सोचिए आपके पिता आपके अबू ने आपके लिए कितने कुर्बानिया दी है सोचिए आपकी माँ आपकी अम्मी ने आपके लिए कितनी रातों को रजजगा किया है देखिए दुनिया में कितने लोग हैं जिनके आप काम आ सकते हैं तो ढूंडिये ढूंडिये वो कारण अपने पिता के फटे जूतों में ढूंडिये वो कारण अपनी मा की बूढ़ी उदास आखों में ढूंडिये वो कारण किसी रोते हुए गरीब बच्चे में ढूणिए वो कारण वतन की खसता हालत में कहीं भी ढूणिए कैसे भी ढूणिए पर ढूणिए कोई बड़ा कारण जो आपके अंदर एक आग लगा दे ढूणिए कोई बड़ी वजा जो आपको कुछ कर गुजरने पर मझगूर कर दे क्योंकि ये ही पूरा दिरसती है आपके और हम सब के सबने